रामायण। रामायण का अर्थ है राम का चरित्र, राम के चरित्र के संबंधीय ग्रंथ। रामायण नाम का अर्थ क्या है? रामायण संज्ञा पुल्लिंग संस्कृत, वह ग्रंथ जिसमें रामचरित वर्णित हो, रामचंद्र के, प्रभु श्री रामचंद्र के चरित्र से संबंध रखने वाला ग्रंथ। विशेष संस्कृत में रामायण नाम के बहुत ग्रंथ है, जिनमें से वाल्मीकि कृत रामायण सबसे प्राचीन और अधिक प्रसिद्ध है। संस्कृत भाषा में बाल वाल्मीकि रचित महाकाव्य जिसमें राम के, प्रभु श्री राम के चरित्र का वर्णन है। श्री राम का जीवन मार्ग अर्थात चरित्र। बालकांड, अयोध्या कांड, अरण्य कांड, किष्किंधा कांड, सुंदर कांड, युद्ध कांड, लंका कांड, उत्तराकांड, रामचरितमानस, रामलीला, पौम चरियु, रामायण, सामान्य ज्ञान, भरत मिलाप। रामायण के सात कांडों में कथित सर्गों की गणना करने पर संपूर्ण रामायण में 645 सर्ग मिलते हैं। वाल्मीकि रामायण कैसे लिखें? वाल्मीकि रामायण संस्कृत साहित्य का एक आरंभिक महाकाव्य है, जो संस्कृत भाषा में अनुदुष्ट छंदों में रचित है। इसमें श्री राम के चरित्र का उत्तम एवं बृहत विवरण काव्य रूप में उपस्थित हुआ है। महर्षि वाल्मीकि द्वारा रचित होने के कारण इसे वाल्मीकि रामायण कहा जाता है। क्या रामायण सच है? विश्व का सबसे लंबा यह साहित्यिक ग्रंथ और महाकाव्य हिंदू धर्म के मुख्यतम ग्रंथों में से एक है, जबकि सत्य यह है कि केवल एक वाल्मीकि रामायण को ही ऐतिहासिक ग्रंथ माना जा सकता है। कारण यह कि ऋषि वाल्मीकि श्री राम के समकालीन थे और उन्होंने श्री राम के जीवन को अपने सामने देखा और उसके बारे में लिखा।
रावण का असली नाम क्या है? रावण लंका का राजा था। वो अपने दस सिरों के कारण भी जाना जाता था, जिसके कारण उसका नाम दशानन दस is equal to दस प्लस आनन is equal to मुख भी था। परंतु आदिवासी सभ्यता के अनुसार रावण मतलब राजा। वाल्मीकि रामायण के कितने कांड हैं? यह आदि कवि वाल्मीकि द्वारा लिखा गया संस्कृत का एक अनुपम महाकाव्य स्मृति का यह अंग है। इसे आदि काव्य तथा इसके रचयिता महर्षि वाल्मीकि को आदि कवि भी कहा जाता है। रामायण के छह अध्याय हैं जो कांड के नाम से जाने जाते हैं।